Measurement bias की बात करते हैं। बाइसनेस क्या होती है? बाइसनेस आप ये समझ लें कि आपका नज़रिया अगर अपने अकरबा परवरी की तरफ जा रहा है तो आप दुनिया में सही तरीके से किसी चीज़ को डिवाइड नहीं कर पाएंगे। इसकी पंजाबी की एक मिसाल मैं अक्सर देता होता है कि ਅੰਨ੍ਹਾ ਵੰਡੇ ਮੱਠੀਆਂ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਹੜੱਪਣਿਆਂ ਨੂੰ ਦਵੇ, यानी कि एक अंधा बंदा है, वो कोई चीज़ बांट रहा है और वो चीज़ वो आ जाके अपने रिश्तेदारों को ही बांटी जा रहा है। मीन्स टू से कि आप लोगों को ये बता रहे हैं कि डेटा जो है वो बहुत अच्छा है, बहुत क्वालिटी है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है डेटा से, और हम जब इसे कलेक्ट कर रहे थे हमने काफ़ी चीज़ों को मद्देनज़र रखा और हमने डेटा को कलेक्ट करने के असूलों पे काम किया, डेटा को मेजर अच्छे से किया और डेटा की एरर्स को रिमूव करने के चांसेस हमने देखे। But on the other side आपके पास जो डेटा आया है क्या वो बाइस डेटा है या नहीं? बाइस क्या होता है? बाइस से मुराद ये है कि मैं आपको बोलता हूँ कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन का डेटा जो है आप मुझे दें, ठीक है। आप रहते हैं लाहौर के अंदर, तो आप क्या करते हैं, आप पाकिस्तान के अंदर सिर्फ लाहौर की पॉपुलेशन का डेटा कलेक्ट करके कहते हैं कि मैंने पाकिस्तान का डेटा कलेक्ट कर लिया। तो बेसिकली आप बाइस्ड हैं अगेंस्ट पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान। ज़रूरी नहीं है कि लाहौर की पॉपुलेशन पूरे पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रही है। हाँ, लाहौरी को आप पाकिस्तानी बोल सकते हैं, लेकिन सारे के सारे पाकिस्तानी लाहौर में नहीं बसते। So you need to think about it in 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 another way कि आपका रुझान जो है वो अपने एम की तरफ हो, ना कि आप अपने डेटा को ही ख़राब करते जाएं, ठीक है। सो इसको हम बोलते हैं बाइसनेस। इसकी एक और मिसाल मैं देता हूँ कि मैंने डेटा कलेक्ट किया और ये मैंने ग्लासेस जो है उतार के अपना डेटा जो है वो कलेक्ट नहीं किया। फॉर एग्जांपल मैं डेटा कलेक्ट कर रहा था और मुझे पता है कि मेरी नज़दीक की नज़र अल्लाह ना करे कमज़ोर है, मेरी कमज़ोर नहीं है नज़र, I am just giving an example. अगर मेरी नज़दीक की नज़र कमज़ोर है, इसका मतलब मैं जब ग्लासेस के बगैर कोई चीज़ पढ़ूंगा तो वो मुझे धुंधली नज़र आएगी। सो वो जो धुंधली चीज़ नज़र आ रही है, इसका मतलब ये नहीं है कि जो ज़ीरो लिखा हुआ है मैं उसे कह दूँ ये छः लिखा हुआ है, मुझे छः नज़र आ रहा है, है वो ज़ीरो। तो बाइसनेस क्या हुई, क्योंकि मेरी नज़दीक की नज़र ख़राब है, इसकी वजह से वो मुझे छः लग रहा है। So I need to wear the glasses जो मुझे करेक्ट डेटा दिखाएंगे, ठीक है। और बाइसनेस क्या होती है कि जो बंदा डेटा को मेजर कर रहा है उसकी एक पर्सनल बायस होती है किसी चीज़ की तरफ से। फॉर एग्जांपल अगर मैं डेटा कलेक्ट करने बैठूंगा कि पाकिस्तान में कितने लोग रिलीजियस हैं, तो ऑब्वियसली एज ए मुस्लिम और मुस्लिम नेशन की बेस पे मैं क्या करूंगा, सिर्फ वो उन लोगों को देखूंगा जो नमाज़ पढ़ने जाते हैं, जो मस्जिद में जाते हैं, जो कुरान मजीद पढ़ते हैं, या लोगों के साथ जिनका अखलाक बेहतर है, या जिन्होंने दाढ़ी रखी हुई है, जिन्होंने पगड़ी रखी है, जुल्फ़ें रखी हैं। There are many parameters according to different things, different जो फ़िक्र फ़िरके चल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। बट अगर मैं क्रिश्चियन होता तो क्या होता, मैं फिर चर्चेज़ की तरफ जाता। इसी तरीके से अगर कोई हिंदू है तो वो सिर्फ और सिर्फ मंदिरों पे बेस करेगा या ज़्यादातर मंदिरों पे बेस करेगा। तो ये एक पर्सनल बाइस होती है बंदे की। अल्हम्दुलिल्लाह एक मुसलमान होने के नाते जब भी मैं रिलीजन की बात करूँगा, यूजुअली सबसे पहले माइंड में क्या आता है, एज ए मुस्लिम हमारे मुसलमान होने का जो एक एक पर्पज़ है वो। So now we will see कि बाइसेस होती क्या है और इनको डिफाइन कैसे किया जाता है। और ये एरर्स को ही बाइसेस बोलते हैं, लेकिन ये नज़र नहीं आती। एक मैं मिसाल आपको देता हूँ, आपने कोई गलती की, आपने कोई गलती की लेकिन वो पकड़ी नहीं गई, इसका मतलब ये नहीं है कि वो गलती नहीं है, वो गलती ही है, पकड़ी जाए या ना पकड़ी जाए। कुछ एरर्स पकड़ी जाती हैं, कुछ एरर्स पकड़ी नहीं जाती, वो डेटा के अंदर बाइसनेस को शो करती हैं। सो वी विल सी कि बाइसनेस होती क्या है। आपको अब इसको माइंड में रखना है कि जब आप data analysis कर रहे होंगे आपको बाइसनेस को रिमूव करना है, यानी कि बाइसनेस बहुत ही कम करनी है ताकि आपका डेटा जो है वो अच्छे से आप चेक कर सकें। Let's move into my screen. यहाँ पे आपके पास स्क्रीन के ऊपर अब हम देखेंगे कि बाइसनेस किस तरीके से हमें हेल्प आउट करती है, ठीक है। सो लेट्स सी, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि हमारे पास बाइसनेस जो है statistics के अंदर और data science के अंदर कैसे हेल्पफुल साबित होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ बाइसनेस, ठीक है। सो बाइसनेस है क्या, इसकी पहले डेफिनेशन हम देखते हैं, फिर हम आगे मूव करेंगे कि बाइसनेस को हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। So let's see the definition first. Any factor, कोई भी एक फैक्टर, यानी कि अगर मैं एनी फैक्टर, कोई भी एक फैक्टर, अब इसको हम डिटेल में देखेंगे कि any factor that causes a systematic distortion in data collection, that causes a systematic distortion in data collection, यानी कि ऐसा फैक्टर जो आपके डेटा कलेक्शन के अंदर कोई सिस्टमैटिक डिस्टॉर्शन लेके आए। अब आपको भी पता है सिस्टमैटिक हमने एरर जो पढ़ी थी उसके अंदर क्या चीज़ देखी थी हमने कि जब कोई एरर आए उस एरर को अगर आप सिस्टमैटिक कहते हैं उसका मतलब ये है कि आपके सिस्टम के अंदर एरर है, यानी कि जब आप उस एरर को देख रहे हैं वो सिस्टमैटिक एरर है, वो किसी एक सिस्टम के तहत आपके पास आई है, ठीक है। अब इसकी एग्जाम्पल मैं ऐसे देता हूं कि जब भी आप डेटा को कलेक्ट करते हैं, अगर आपको लग रहा है कि वो डेटा एक्यूरेट है और उसमें कोई भी रैंडम एरर जो है वो इतनी ज़्यादा नहीं है और दूसरी सिस्टमेटिक एरर भी इतनी ज़्यादा नहीं है, इसका मतलब आपने गुड डेटा कलेक्शन प्रैक्टिसेस जो हैं उन्हें अपने अपने तई जो है वो डेटा पे लगाया है। But on the other side होता क्या है, अगर मैं ब्लैक चश्मा पहन लेता हूं, अब मैं आपको बताता हूं ब्लैक चश्मा, तो इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया में अंधेरा हो गया, समझ रहे हैं बात को। अगर मैं काला चश्मा पहनता हूँ इसका मतलब ये नहीं कि दुनिया सारी की सारी काली हो गई है। अगर मैं ग्रीन चश्मा पहनता हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी सारी दुनिया जो है आगे वो ग्रीन हो गई है। इसका मतलब ये है कि मेरी आंखों पे, यानी कि सिस्टमेटिकली जिस नज़र से मैं डेटा को देख रहा हूँ वो डिफरेंट है, जो लोग देखेंगे वो और डिफरेंट होगा। सो ये आप यही समझ लें कि कोई भी चश्मा जो आपने पहना है और फिर आप डेटा कलेक्ट कर रहे हैं और आपको ऐसा लगेगा कि वो चश्मा जो है जो मैंने पहना हुआ है उसका इम्पैक्ट नहीं है, बल्कि ये ओरिजिनल डेटा ही ऐसा है, ठीक है। सो इस चीज़ को हम बोलते हैं measurement बायसनेस, ठीक है, सही हो गया। और ये क्या करता है, measurement बायसनेस क्या करती है, बेसिकली इट इफेक्ट्स, इट इफेक्ट्स, ये इफेक्ट करती है दो चीज़ों को मेनली, आपकी डेटा की एक्यूरेसी को, और सेकंड जो, जो जिस चीज़ को ये ख़राब करती है डेटा की एक्यूरेसी के अलावा, that is the reliability of your results. Rely, reliability of results. तो ये दो चीज़ें इससे ख़राब होती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि बाइसनेस जो है हमें उसको मिनिमाइज़ करना होता है और डेटा को अच्छे से हमने देखना होता है, ठीक है, कि डेटा सही जा रहा है या नहीं। और ये दोनों चीज़ें जो हैं, ये दोनों चीज़ें ये एक काम ख़राब करती हैं जिसको हम बोलते हैं, आपको मिसलीड करती हैं to draw conclusion, mislead to draw conclusions, sorry, क्योंकि आप जब डेटा से डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग कर रहे होते हैं तो आपको ये लगता है कि जो मैंने डेटा कलेक्ट किया है इसकी बेस पे ये रिजल्ट आए हैं, सो ये सब बेहतरीन तरीके से चल रहा है। सो यूजुअली ये हमारे पास इस तरह की जो बाइसनेस होती है वो बड़ा काम ख़राब करती है। और ये बाइसनेस अक्सर औकात लोग कहते हैं कि नहीं नहीं मैंने तो डेटा अच्छे से कलेक्ट किया है, लेकिन वो क्या करते हैं, या तो अपने करीबी रिश्तेदारों से डेटा कलेक्ट करते हैं, या वो कन्वीनियंस की बेस पे करते हैं कि जो पहले आ गया मैंने उससे डेटा कलेक्ट कर लिया, या वो डेटा कलेक्शन के असूलों को प्रॉपर वे में फॉलो नहीं करते। आपने भी देखा होगा सोशियोलॉजी के जो स्टूडेंट्स हैं वो अक्सर औकात सर्वे करते वक्त क्या करते हैं, पेपर लेके घूम रहे होते हैं कि यार ये फिल कर दो, ये फिल कर दो, अगर कोई ना फिल करे तो खुद ही बैठ के फिल भी कर लेते हैं अक्सर औकात। तो वो बैड डेटा कलेक्शन प्रैक्टिसेस होती हैं। वी विल सी नाउ कि ये बाइसेस इन डेटा जो होती है ये कितनी किस्म की होती है, how we can actually say कि कितने चेहरे हैं बाइसनेस के। सो, अगर मैं यहाँ पे लिखूं बाइसनेस या बाइस, बाइस्ड डेटा भी इसको बोल देते हैं, ठीक है, बाइस इन डेटा, ये कितनी किस्म का होता है, ठीक है। सबसे पहला जो है नंबर वन इज, आपको भी पता है कि सैम्पलिंग बाइस, सबसे पहली बाइसनेस है सैम्पलिंग bias, ठीक है। दूसरी बायसनेस है, मैं आपको वन बाय वन करके बताता हूं, सिलेक्शन bias. तीसरी बायसनेस जो है हमारे पास, that is called confirmation bias. Number four is called survivorship bias and number five is called reporting bias. अब ये मेन जो है इतनी किस्म की बायसनेस हैं और इसमें जो ज़्यादातर bias होती है वो होती है मेन जो है, जो इनमें से काफ़ी ब्रॉड कैटेगरीज को कंबाइन करके लिखी जाती है, उसको हम बोलते हैं इंफॉर्मेशन bias, यानी कि बायसनेस इन इंफॉर्मेशन, ठीक है। अब हम बारी बारी देखते हैं कि bias किस तरीके से चलती है। ये bias ये वाला bias नहीं है, मैं पहले बता दूं आपको। बायसनेस का मतलब है कि आप किस नज़र से डेटा को देख रहे हैं या जब हम डेटा कलेक्ट करते हैं किस किस्म की बायसनेस आ रही है। तो सैम्पलिंग bias पे पहले हम जाते हैं। सैम्पलिंग bias क्या होती है उसको देखते हैं। Sampling bias occurs when a sample is not representative of the population, यानी कि जो आपने सैंपल लिया है ये पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहा, ठीक है। इसकी मिसाल मैं अक्सर औकात देता हूं और फट से आपको समझ आ जाएगी कि मेरे पास है सेक्शन सी, सेक्शन सी का मैं सी आर बनाना चाहता हूं किसी को, तो मैं सेक्शन सी वाले स्टूडेंट में से ही बनाऊंगा। सैम्पलिंग bias ये कहती है कि आपने जिसको सी आर बनाया वो सेक्शन डी का बन गया, यानी कि आपने सेक्शन डी वाले को उठा के सी आर बना दिया, ठीक है। समझ आई बात की? सो बेसिकली होता क्या है कि आपने जो सैंपल लिया वो पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट ही नहीं कर रहा सिंपली। सो आपने जो सैंपल लिया है that shows different thing. इसी चीज़ को हम बोलते हैं sampling bias. Occurs, this occurs when, ये कब होती है ये मैं दोबारा से लिख देता हूं। Sampling bias, sampling bias occurs when a sample is not representative, when a sample is not representative of a population. ठीक है, समझ आ गई बात की। इसकी एक और मिसाल मैं आपको दे देता हूँ। मेरे पास है इंग्लिश की क्लास है स्कूल में, ठीक है, और इंग्लिश की क्लास में से मैंने बच्चे सेलेक्ट करने हैं पाँच, पचास टोटल हैं, मैंने पाँच सैंपल लेने हैं उनके, ठीक है, पाँच बच्चों को सिलेक्ट करना है। क्यों? क्योंकि एक ऐसे राइटिंग कंपटीशन आ रहा है, ठीक है। उन पाँच बच्चों को मेरा बनता है कि मैं इसी में से सैंपल लेके सिलेक्ट करूँ, ठीक है। लेकिन अगर मैं इंग्लिश राइटिंग ऐसे कंपटीशन है, मैं urdu की क्लास में से ले लूँ, तो ये होगी सैम्पलिंग bias. क्यों? क्योंकि मैं कहता हूँ कि जनाब urdu हमारी नेशनल लैंग्वेज है, मैं urdu को ही प्रमोट करूँगा, इंग्लिश में भी जाना तो urdu वालों को लेके जाऊँगा। So this is called sampling bias. और ये जो सैम्पलिंग bias है ये अक्सर औकात ना चाहते हुए भी आपके जहनों में बसी होती है, ठीक है। अब इसको अंडरस्टैंड करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, एक और काम इसमें हम कर लेते हैं। अब ये तो सैंपल का आपको समझ आ गई, इसकी एक और मिसाल देता हूं मैं आपको, अनदर एग्जाम्पल। हमारे पास एक फॉरेस्ट है, ठीक है, जिसके अंदर कोई 300 ट्रीज लगे हुए हैं, आप मिनी फॉरेस्ट कह लें उसे, ठीक है, 300 ट्रीज लगे हुए हैं। अब मुझे जो एक पसंद है, यानी कि जिस दरख्त के पास मैं खड़ा हुआ हूँ, सिर्फ उसी के एनालिसिस करके मैं कह देता हूँ कि जनाब पूरे का पूरा फॉरेस्ट ही ऐसा है। ये भी सैम्पलिंग bias है। एक दरख्त को देख के हम पूरे फॉरेस्ट के बारे में नतीजा अखज़ नहीं कर सकते। इसका मतलब ये हुआ कि जिसके पास हम खड़े हैं वो ही सब कुछ बता रहा है या बना रहा है, ठीक है। So this is also called sampling bias. So sampling bias कई किस्म की होती है, बट we will say कि ऐसी चीज़ जो आप सैंपल के दौरान जिसके अंदर कोई खसूसियात देख के आप पूरी की पूरी पॉपुलेशन यानी कि पूरे के पूरे फॉरेस्ट की बात कर लें। अब फॉरेस्ट यहाँ पे क्या है, ये पॉपुलेशन है, और हमारे पास जो ये ट्री है ये वाला, ये एक सैंपल है, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए कि हम रैंडमली कोई 10 से 15 चीज़ें लें, but we will see that. तो ये होती है सैम्पलिंग bias. अब चलते हैं सिलेक्शन bias की तरफ कि सिलेक्शन bias क्या होती है। Number two is selection bias. Selection bias क्या होगी? ये तब आती है जब हम प्रोसेस ऑफ सिलेक्टिंग पार्टिसिपेंट्स और डेटा पॉइंट्स को इफेक्ट करते हैं ऑन द स्टडी आउटकम। मैं इसको लिखता हूं पहले लफ्ज़ों के अंदर, फिर हम इसको देखते हैं ताकि आपको भी आसानी हो जाए और समझने में अफाका रहे। तो ये कब होती है? This happens when the process of selecting participants, the process of selecting participants और data points affect this study outcome. ठीक है, ये तब आती है। अब इस किस्म की सिलेक्शन bias ये तब आएगी जब आप क्या करते हैं, जब आप प्रोसेस जो है सिलेक्टिंग पार्टिसिपेंट्स, ये फाइनल स्टडी आउटकम पे बड़ा असरअंदाज होता है। ठीक है, अब इसकी मिसाल क्या है? इसकी मिसाल एक ये है कि आपने एक आइडिया दिया, ठीक है, आइडिया दिया कि हमारी कॉलोनी के अंदर, कि हमारी कॉलोनी के अंदर गेट लगना चाहिए हर साइड पे, ठीक है। ये आपने एक आइडिया दिया कि हमारी कॉलोनी के अंदर गेट लगना चाहिए, और आइडिया आपने कहाँ पे दिया है? अपने घर वालों को। सिर्फ इसी बेस पे आपके घर वाले आपके साथ एग्री करते हैं, क्योंकि पता है कि आप घर को कंट्रोल कर रहे हैं या तो आप खर्चा घर का उठा रहे हैं, वो आपके साथ एग्री कर जाएंगे। या आप अपनी अम्मा को आइडिया सुनाते हैं, वो कहते हैं ठीक है बेटा तुम बहुत ऊपर जाओगे एंड गो विद इट। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपकी जो फाइनल आउटकम है उस पे डायरेक्ट इसका असर पड़ रहा है। इसका मतलब ये भी है, it is on it it's like selecting, selection bias का मतलब ये है, it's like only listening to the opinions from people who agree with you. ठीक है, it's like only listening to the opinions of those people who agree with you. मतलब ये कि आप क्या कर रहे हैं, आप एक आइडिया देते हैं, ठीक है, और सिर्फ उनके ओपिनियंस को सोच के मद्देनज़र रख के आइडिया को फाइनलाइज कर लेते हैं जो आपके साथ एग्री करते हैं। आप क्रिटिक सुनने के आदी नहीं है। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, आपने किसी एक बिजनेस में इन्वेस्ट करना है अगर, ठीक है, बिजनेस में इन्वेस्ट करना है, आप क्या करते हैं, आपके जितने टीम मेंबर हैं, सारे टीम मेंबर या आप एक ही बंदे हुए ना जो आपके अंडर काम कर रहे हैं, आप उनको कहते हैं कि ये हमारा फाइनल आइडिया, आप में से कितने एग्री करते हैं। आपकी टीम में से दस में से नौ एग्री कर गए, ठीक है, एक एग्री नहीं किया, आप कहते हैं कि ठीक है हमारी टीम ने आइडिया कर लिया, फाइनल इसको डिप्लॉय करें। हालांकि आपको उनको भी सुनना चाहिए जो आपसे एग्री नहीं करते। क्यों? क्योंकि वो क्या करेंगे, वो आपको इंप्रूव करने के चांसेस देंगे। और यूजुअली ये तभी होता है जब आप क्रिटिक सुनने के आदी होते हैं। इसी वजह से बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग को प्रमोट किया जाता है कि आप क्रिटिकल थिंकिंग के ऊपर लेके ऊपर जो है कोई डिसीजन जो है फिर लें। सो सिलेक्शन बायस हमारे पास क्या है, ये तब होती है जब आपका सिलेक्टिंग द पार्टिसिपेंट्स या डेटा पॉइंट्स आपको हेल्प आउट करते हैं आउटकम के लिए। इसका मतलब एक और है, अगर आप किसी एक मशीन लर्निंग एल्गोरिथम को ट्रेन कर रहे हैं जिसके अंदर मेन कॉन्सेप्ट ये है कि आपने फ्यूचर यानी कि कल की बारिश जो है उसको प्रेडिक्ट करना है, ठीक है। अगर आप सिर्फ उन्हीं मॉडल्स को सुनेंगे जो कह रहे हैं कि कल बारिश नहीं होगी और उसकी बेस पे आप आइडिया अपना रिजल्ट ले लेते हैं और उसको नहीं सुनते जो कल को कह रहा है कि बारिश होगी, तो हो सकता है कि इसका रिजल्ट आपकी फाइनल आउटकम पे असरअंदाज हो। So this kind of selection bias actually had a bigger effect. अब तीसरी हमारे पास है कंफर्मेशन बाइस। कंफर्मेशन बाइस क्या होती है? आप अपनी गट फीलिंग की बेस पे, गट फीलिंग की बेस पे कोई रिजल्ट अखज़ कर लें, प्रीजम्पशंस इसे बोलते हैं, प्रीजम्पशंस, यानी कि आपके अपने लाइफ एक्सपीरियंस की बेस पे जो पहले से आपके माइंड में बैठा हुआ है आप उसी को कह दें कि ये जो है ये ये इसी तरीके से होगा। क्यों? क्योंकि मेरे पास कंफर्म करने के लिए मेरी अपनी प्रीजम्पशंस जो हैं वो बैठी हुई हैं। इसको प्रीजम्पशंस भी बोलते हैं या प्री एग्जिस्टिंग बिलीफ्स की बेस पे जो आप नतीजा अखज़ करते हैं, प्री एग्जिस्टिंग बिलीफ्स, ठीक है। प्री एग्जिस्टिंग बिलीफ जो होता है वो ये होता है कि आपकी लाइफ के अंदर आपके पास जो भी आ, कोई मसला आया या जो भी आपके पास कोई सूरत हाल बनी, आप उसकी बेस पे अंदाज़ा लगा के कह देंगे कि जनाब यही कुछ होगा, ठीक है। अब इसकी एक मिसाल मैं देता हूँ अच्छे वाली, आपको अभी समझ आ जाएगी कि एक जो डिटेक्टिव होता है ना, कंफर्मेशन बाइस का मतलब ये है कि डिटेक्टिव जो होता है वो ज़्यादातर उन्हीं क्लूज़ को देखता है जो उसकी थ्योरी को सपोर्ट करते हैं। यानी कि एक जो इन्वेस्टिगेटर या डिटेक्टिव होता है वो उन्हीं क्लूज़ को देख रहा है जो उसकी थ्योरी को एक्चुअल में कंफर्म कर रहे होते हैं, सपोर्ट कर रहे होते हैं। तो इसको बोलते हैं कंफर्मेशन बायस। जो आपके साथ चला आप उसी को काउंट करो, दूसरे को करो ना, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ कि खाना खाने से वेट बढ़ता है, तो मैं सिर्फ उन्हीं लोगों का डाटा कलेक्ट करता जाऊँ जो बेचारे थोड़े से हैवी वेट हैं, ठीक है। So these kind of things actually comes under confirmation bias. अब अगली जो है हमारे पास टाइप वो है survivorship bias. Number four is called survivorship bias. Survivorship bias क्या होगी?
आप सिर्फ, मैं आपको मिसाल दे देता हूँ, सिर्फ उन्हीं को डिस्कस करें जो कामयाब हो गए हैं, उन बेचारों का क्या नुकसान है जो फेल हुए हैं। से for example you only discuss, you only select और डिस्कस, सेलेक्ट और डिस्कस किन को, जो सर्वाइवर्स हैं या सक्सेसर्स हैं या सक्सेस स्टोरी रखते हैं, sorry not successors, success stories वाले। मतलब आप जो फेल हुए हैं उनको इग्नोर कर रहे हैं, इग्नोरिंग द फेल्ड वंस। और ये स्टार्टअप की दुनिया में होता है। वही कहते हैं ना कि आपकी मेहनत आपने कितनी की है ये कोई नहीं देखता, ये ज़रूर देखते हैं कि आप कहाँ कहाँ पे, कहाँ कहाँ पे कामयाब हुए हैं, ठीक है। आप जितनी दफ़ा फेल हुए हैं ये कोई नहीं देखता। और यूजुअली ये बहुत ज़्यादा होता है कि आप सेलिब्रेट उन्हीं चीज़ों को कर रहे होते हैं who made it through the case while actually ignoring many who didn't. मिसाल के तौर पे आपने अगर कैंसर की स्टडीज़ देखनी है तो जो एक ट्रीटमेंट को लेके बेचारे ज़्यादा देर रह चुके हैं या लिविंग लाइफ स्पैन उनका ज़्यादा हो गया है, लिविंग स्पैन बढ़ गया है, अगर सिर्फ उसी को देख रहे हैं और उनको नहीं देख रहे जो मोर्टल हो गए हैं आपकी मेडिसिन के साथ, इसका मतलब ये हुआ कि आपके पास सर्वाइवरशिप बाइस है, जो सर्वाइव कर रहे हैं उनकी बाइसनेस है। इसकी एक और मिसाल ले लें, आपने अगर सर्वाइवरशिप बाइस को देखें तो यहाँ पे इसकी एक और एग्जांपल बड़ी आला बनती है कि टाइटैनिक के अंदर या जब भी अल्लाह माफ़ करे कोई प्लेन क्रैश होता है तो जो सर्वाइवर्स होते हैं उनकी स्टोरीज जो है वो बढ़ के ऊपर आती है। टाइटैनिक के अंदर भी यही हुआ था, ठीक है, और उनकी स्टोरी ऊपर आती है। और जो लोग बेचारे दुनिया से जा चुके होते हैं या मॉर्टल हो गए हैं या डाई कर चुके हैं उनको कोई नहीं देखता होता, ठीक है, no one thinks about them until unless कोई बताए। अब प्रॉब्लम क्या है, ये जो सर्वाइवरशिप बाइस होती है ना, ये बेसिकली हर इंडस्ट्री में चलती है। आप स्टार्टअप के अंदर देख लें, स्टार्टअप के अंदर जो बहुत ऊपर जाता है उसको डिस्कस किया जाता है। आप एलन मस्क को डिस्कस करते हैं, आजकल सैम अल्टमैन को बड़ा डिस्कस किया जा रहा है जो ओपन ai का सीईओ है। सो आप सिर्फ उनको डिस्कस करते हैं जो कामयाब हो गए हैं, ठीक है। ओपन ai का सीईओ हो गया, एलन मस्क हो गया, इलॉन मस्क जिसे बोलते हैं हम लोग, ठीक है, बिल गेट्स हो गया, सही हो गया। इसके अलावा आपके पास और भी काफ़ी हैं, Mark Zuckerberg and there are many. So होता क्या है, आप सिर्फ उनको डिस्कस करते हैं जो कामयाब हुए हैं, जो बेचारे फेल हुए हैं उनको कोई नहीं डिस्कस करता। और अगर आप आईटी इंडस्ट्री को देखें, आप सिर्फ इन्हीं से सैंपल नहीं लेंगे, आप उनसे भी लेंगे अगर आप आईटी के डेटा पे काम कर रहे हैं जो फेल हुए हैं, because you want to know कि वो फेल कैसे हुए हैं, how did they fail.
ठीक है, अगर आप उनको नहीं डिस्कस करते और सिर्फ इन्हीं को करते हैं, इसका मतलब ये है कि आपके पास सर्वाइवरशिप बाइस है and you need to actually minimize that. Last but not the least, जो मैंने फिफ्थ नंबर पे आपको बताई थी, that is reporting bias. Reporting bias क्या होती है? आप जो भी चीज़ आपके पास अच्छे तरीके से आ गई है, आप उसको बुरे तरीके से या लिफाफे के बाद रिपोर्ट करना स्टार्ट कर दें मीडिया पे। आपको पता है ना, कोविड नाइन्टीन के केसेस कम होते थे, लेकिन मीडिया पे बढ़ा चढ़ा के अक्सर औकात ज़्यादा भी बताया जाता था टू गेन मोर फंडिंग। इसकी अदर एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ। आजकल जो पाकिस्तान के अंदर या पूरी दुनिया के अंदर मीडिया जो दिखा रहा है वो एक्चुअल में नहीं हो रहा, इसको बोलते हैं रिपोर्टिंग बायसनेस। ये बहुत बड़ी एग्जाम्पल है कि दुनिया में जो हो रहा है वो आप ना दिखाएं, जो नहीं हो रहा और जो लोग कुछ स्पेसिफिक ग्रुप चाहते हैं कि ये हो रहा है यही लोगों को पता चले, उसको बोलते हैं रिपोर्टिंग बायस। और मीडिया के अंदर ये बहुत ज़्यादा काम आती है जब आप डिफरेंट किस्म के लिफाफों से खेलते हैं। I am not going into details. Reporting bias, think of a news channel जो सिर्फ गुड न्यूज़ को कवर करते हैं, ठीक है, बैड न्यूज़ को कवर नहीं करते। और ये पाकिस्तान में नहीं है, आप यूरोप के अंदर जब रह रहे हों तो वहाँ पे, मतलब यहाँ पे ख़ास तौर पे जर्मनी या डिफरेंट किस्म के कंट्रीज़ के अंदर गुड न्यूज़ को बहुत हाईलाइट किया जाता है, जो बैड न्यूज़ हैं उन्हें हाईलाइट ही नहीं किया जाता। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है ताकि पॉजिटिविटी लोगों में बरकरार रहे, ठीक है। So this could be one of the reasons. और द अदर रीजंस कुड बी कि रिपोर्टिंग बाइसनेस आपकी मजबूरी बन जाती है, अदरवाइज आपके चैनल को जुर्माना हो जाएगा या पैमरा बैन कर देगी पाकिस्तान के अंदर, ठीक है। So these kind of reporting biasness occurs a lot. और इस किस्म की बाइसनेस को कम करने के लिए आप क्या करते हैं, फिर सोशल मीडिया का सहारा लेते हैं, true to the worth news देखते हैं, जो बिल्कुल ट्रू स्टोरी आपको बता रहे हो आप उनको देखते हैं, जो रिपोर्ट सही तरीके से कर रहे हो आप उनको देखते हैं। इसकी एक मिसाल मैं और दूंगा यहाँ पे रिपोर्टिंग बाइस को। अब जितनी भी बाइसनेस हमने पढ़ी हैं, अगर मैं सारी की सारी को आपके सामने लेके आऊँ, से फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास जो बाइसनेस की मैंने आपको टाइप्स बताई थी, ये मैं आपके सामने ले आता हूँ। Sampling bias, selection bias, confirmation bias, survivorship bias, reporting bias, ये सारी की सारी मिलके आपको इंफॉर्मेशन बाइसनेस की तरफ ले जाती हैं, यानी कि इंफॉर्मेशन बाइस है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सभी से आपको डेटा या इंफॉर्मेशन मिल रही है और वो जो इंफॉर्मेशन है वो बेसिकली आपकी बाइस्ड इंफॉर्मेशन है। And how to survive with that biased information, we need to think about that deeply. अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा हमारे पास कौन कौन सी ऐसी स्ट्रेटजीज हैं जिनके थ्रू हम बाइसेस को मिनिमाइज कर सकते हैं। आपका क्या ख्याल है कि डिफरेंट किस्म की बाइसेस को कैसे मिनिमाइज किया जा सकता है? I know there are many ways to minimize the biases, लेकिन आप मुझे कोई बता सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर?